Hello everyone, welcome to my YouTube channel Unfold Learning. और आज हम रीड करेंगे चैप्टर थ्री महायज्ञ का पुरस्कार। इसके लेखक हैं yashpal. और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो महायज्ञ का पुरस्कार के बारे में मैं आपको पहले थोड़ा सा ओवरव्यू दे देती हूँ, फिर हम कहानी रीड करना शुरू करेंगे। तो किसी नगर में एक सेठ रहते थे जो बहुत ही ज़्यादा विनम्र थे, पोलाइट थे, बहुत ही ज़्यादा जनरस थे और रिलीजियस, मतलब जो धर्म के लिए बहुत ही ज़्यादा डेवोटेड थे। और उनके द्वार पर कोई भी खाली हाथ लौट कर नहीं जाता था। लेकिन इसी जनरस फीलिंग्स के कारण उनको गरीबी का मुंह देखना पड़ा। और उन दिनों यज्ञों का फल ट्रेड हुआ करता था, मतलब खरीदा बेचा जाता था। यज्ञ मतलब जो हवन वगैरह होते हैं, इस टाइप के यज्ञ किए जाते थे जिसका फल ट्रेड किया जाता था, खरीदा बेचा जाता था। सेठानी ने सेठ को अपना एक यज्ञ बेचने की सलाह दी। तो पहले तो सेठ तैयार नहीं हुए, पर बाद में कुंदनपुर नामक नगर में एक बहुत ही ज़्यादा रिच धन्ना सेठ के हाथों में अपना यज्ञ बेचने को तैयार हो गए, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा गरीब थे। धन्ना सेठ की पत्नी को कोई डिवाइन पावर्स थी, जो कि मतलब जैसे कि देवी शक्तियाँ थीं, जिसके द्वारा वो तीनों लोगों की बात जान लेती थी। सेठ जी कुंदनपुर की ओर चल पड़े। तो सेठानी ने पड़ोसियों से कुछ आटा मांगकर उनके लिए चार रोटियां रास्ते में खाने के लिए बांध दी। रास्ते में एक स्थान पर उन्होंने रोटियां खाने की सोची। वे रोटी तोड़ने ही वाले थे कि उनके सामने भूख से झटपटाता हुआ एक कुत्ता दिखाई पड़ा। तो सेठ ने कुत्ते को एक रोटी खिला दी, जिसे वो खाकर शरीर में थोड़ी सी उसकी जान आ गई। फिर भी सेठ की ओर देखता रहा तो सेठ ने उसको दूसरी रोटी भी खिला दी। दो रोटी खाने के बाद भी कुत्ता अच्छी तरह चल नहीं पा रहा था, तो सेठ को लगा कि तीसरी रोटी भी इसको खिला देता हूँ। तो कुत्ते को अब ये सेठ जी ने तीसरी रोटी खिलाने के बाद थोड़ा सा चल फिरने लगा और फिर भी वो सेठ जी की तरफ देख रहा था। तो सेठ जी ने उसको चौथी रोटी भी खिला दी और खुद को एक लोटा पानी पीकर ही वो कुंदनपुर चल पड़े। कुंदनपुर पहुंचकर उन्होंने धन्ना सेठ को अपने आने का कारण बताया और तभी धन्ना सेठ की पत्नी आ गई और बोली कि यज्ञ खरीदने में तो हम तैयार हैं, लेकिन जो महायज्ञ है, जो आपने आज किया है महायज्ञ, उसे बेचना चाहोगे क्या आप? तो महायज्ञ की बात सुनकर सेठ बहुत ही सरप्राइज हो गए, क्योंकि उनके अनुसार आज तो उन्होंने कोई भी महायज्ञ या कोई भी यज्ञ नहीं किया था। तो धन्ना सेठ की पत्नी ने उन्हें समझाया कि आज रास्ते में आपने खुद भूखे रहकर वो चारों रोटियां एक भूखे कुत्ते को खिलाने का जो काम किया है वही एक महायज्ञ है। तो सेठ जी ने सोचा किसी भूखे को खाना खिलाना तो एक ह्यूमैनिटी है और एक कर्तव्य है, इसमें यज्ञ की कौन सी बात है। या सेठ जी वहाँ से चुपचाप घर की ओर निकल दिए। तो घर पहुँचते जब उन्होंने अपनी पत्नी को सारी बात सुनाई तो वह बहुत प्रसन्न हुई, क्योंकि उसके पति ने विपत्ति मतलब परेशानी में धर्म नहीं छोड़ा। सेठानी दलान में, जो दलान मतलब जो बरांडा होता है, उसमें वो दिया जलाने के लिए शाम को गई तो नीचे की ओर उसने निगाह डाली तो देखा एक दहलीज के सहारे एक पत्थर ऊंचा हो गया है जिसके बीचों बीच एक लोहे का कुंदा लगा हुआ है। उसने सेठ जी को आवाज़ लगाई तो सेठ जी ने जैसे ही कुंदे को पकड़कर खींचा तो अंदर जाने के लिए सीढ़ियाँ निकल आईं और सेठ जी और सेठानी नीचे उतर गए। नीचे एक तहखाना मतलब बेसमेंट था जिसमें कि बहुत सारे ज्वेलरीज थी, बहुत सारे हीरे जवाहरात भर से भरा हुआ वो बेसमेंट था और उनको कहीं से एक इनविजिबल मतलब कहीं से एक डिवाइन साउंड या फिर डिवाइन बोल सकते हैं भविष्यवाणी जैसे सुनाई देने लगी। तो खुद तो भूखे रहकर भूखे कुत्ते को जो चार रोटियां खिलाकर उसकी जान बचाई तो वह कोई महायज्ञ से कम नहीं है और यही आपके महायज्ञ का पुरस्कार है। सो, ये जो थी आउटलाइन थी हमारे महायज्ञ का पुरस्कार, इस कहानी का ओवरव्यू। तो अब हम स्टार्ट करते हैं रीडिंग। एक धनी सेठ थे, अत्यंत विनम्र और उदार। विनम्र, पोलाइट, उदार, जेनरस। धर्मपरायण, गॉडली, रिलीजियस, जो भगवान को मानते हैं, धर्म को मानते हैं बहुत ज़्यादा। इतने कि कोई साधु संत उनके द्वार से निराश न लौट लौटता। भर पेट भोजन पाता। भंडार का द्वार सबके लिए खुला था, जो हाथ पसारे वही पाए। सेठ ने बहुत से यज्ञ किए थे और दान में ना जाने कितना धन दीन दुखियों में बांट दिया था। पर सब दिन होत ना एक समान, all times are not same. अकस्मात सडनली दिन फिरे और सेठ को गरीबी का मुंह देखना पड़ा। संगी साथियों ने भी मुंह फेर लिया और नौबत यहाँ तक आ गई कि सेठ व सेठानी भूखों मरने लगे।
उन दिनों एक प्रथा प्रचलित थी, कस्टम जो फॉलो किया जाता था। यज्ञों के फल का क्रय विक्रय ट्रेड हुआ करता था। छोटा बड़ा जैसा यज्ञ होता उसके अनुसार मूल्य प्राइस मिल जाता। जब बहुत तंगी पॉवर्टी हुई तो एक दिन सेठानी ने कहा, ना हो तो एक यज्ञ ही बेच डालो। सुनकर पहले तो सेठ बहुत दुखी हुए, पर बाद में अपनी पॉवर्टी का विचार कर एक यज्ञ बेचने के लिए तैयार हो गए। सेठ के यहाँ से दस बारह कोस की दूरी पर कुंदनपुर नाम का एक नगर था, जिसमें एक बहुत बड़े सेठ रहते थे। लोग उन्हें धन्ना सेठ कहते थे। यह अफवाह र्यूमर थी कि उनकी सेठानी को कोई देवी शक्ति डिवाइन पावर प्राप्त है, जिससे वह तीनों लोकों की बात जान लेती है। धन की उनके पास कोई कमी नहीं है। विपदग्रस्त, विपत्ति में फंसे या फिर कोई प्रॉब्लम आने पर सेठ ने उन्हीं के हाथ एक यज्ञ बेचने का विचार किया। दूर की मंजिल डेस्टिनी थी, सो सेठानी जैसे तैसे पड़ोसी से थोड़ा सा आटा मांग लाई और रास्ते के लिए चार मोटी मोटी रोटियां बना पोटली में बांधकर सेठ को दे दी। सेठ बड़े तड़के उठे और कुंदनपुर की ओर चल दिए। गर्मी के दिन थे। सेठ ने सोचा कि सूरज निकले जब तक जितना रास्ता पार कर लूं उतना ही अच्छा है। यह सोचकर वे खूब तेज चले, लेकिन आधा रास्ता पार करते करते धूप में इतनी तेजी आ गई कि चलने में कष्ट होने लगा। पसीने से उनकी सारी देह बॉडी लथपथ हो गई और भूख भी सताने लगी। सामने वृक्षों का एक कुंज और कुआं देखकर सेठ ने विचार किया कि यहाँ थोड़ी देर रुककर भोजन और विश्राम रेस्ट कर लेना चाहिए। यह सोच वे उस कुंज की ओर बढ़े। पोटली से लोटा डोर निकालकर पानी खींचा और हाथ पैर धोए। उसके बाद एक लोटा पानी ले एक पेड़ के नीचे आ बैठे और खाने के लिए रोटी निकाल कर तोड़ने ही लगे वाले थे कि क्या देखते हैं, निकट ही कोई हाथ भर की दूरी पर एक कुत्ता पड़ा झटपटा रहा है। बेचारे का पेट कमर से लगा था। सेठ को रोटी खोलते देख वह बार बार गर्दन उठाता, पर दुर्बलता मतलब वीकनेस के कारण उसकी गर्दन गिर यह देख सेठ का हृदय दया से भर आया। बेचारे को कई दिन से खाना नहीं मिला दिखता है, तभी तो ये हालत हो गई है। सेठ ने एक रोटी उठाई और टुकड़े टुकड़े कर कुत्ते के सामने डाल दी। कुत्ता भूखा तो था ही, धीरे धीरे सारी रोटी खा गया। अब उसके शरीर में थोड़ी जान आती दिखाई दी। वह मुंह उठाकर सेठ की ओर देखने लगा। उसकी आंखों में कृतज्ञता, उपकार मानना या फिर ऑब्लिगेशन थी। सेठ ने सोचा कि एक रोटी इसे और खिला दूं तो फिर चलने फिरने योग्य हो जाएगा। यह सोचकर सेठ ने एक और रोटी टुकड़े टुकड़े करके उस उसे खिला दी। दो रोटियां खाने के बाद कुत्ते के शरीर में शक्ति आ गई और वो खिसकता खिसकता सेठ के समीप क्लोज आ गया। सेठ ने देखा कि अभी भी वह अच्छी तरह चल नहीं पा रहा है। आसपास कोई बस्ती भी नहीं दिखाई दे रही थी। सेठ ने सोचा, एक रोटी इसे और दे दूं तो फिर ये अच्छी तरह चल फिर सकेगा। मेरा क्या है, इस जैसे दो खाई वैसे एक, थोड़ी देर में कुंदनपुर पहुंच ही जाऊंगा। सेठ ने तीसरी रोटी उठाई और कुत्ते को खिला दी। अब एक रोटी बची, उसे लेकर वे स्वयं खाने वाले ही थे कि सेठ ने देखा कुत्ते की आंखें अब भी उनकी ओर जमी हैं। उन आंखों में करुण याचना है। याचना मतलब मांगना या फिर ये कह सकते हैं प्रार्थना। साहसा सेठ के मुंह से निकला, हाय बेचारा ना जाने कितने दिनों से भूखा है। उनके मन में आया, मेरा काम तो पानी से भी चल सकता है, इस बेचारे मूक, मूक का मतलब है डम, जो बोल ना सके, और बेबस जीव को एक रोटी और मिल जाए तो फिर निश्चय ही इसमें इतनी ताकत आ जाएगी कि किसी बस्ती तक पहुंच सकेगा। सेठ ने अधिक सोच विचार नहीं किया और वह अंतिम रोटी भी कुत्ते को खिला दी। स्वयं खुद एक लोटा जल पीकर तथा थोड़ा विश्राम रेस्ट करके अपना रास्ता पकड़ा। दिया जले रात होते वक्त सेठ कुंदनपुर पहुंचे। सेठ हवेली में पहुंचे तो धन्ना सेठ ने उठकर उनका स्वागत किया। पूछा, कहो सेठ, कैसे आना हुआ?
सेठ ने कहा, संकट में हूँ और एक यज्ञ आपके हाथ बेचने आया हूँ। इतने में धन्ना सेठ की पत्नी ने आकर सेठ को प्रणाम किया और बोली, सेठ जी, यज्ञ खरीदने के लिए तो हम तैयार हैं, पर आपको अपना महायज्ञ बेचना होगा। महायज्ञ? सेठ ने आश्चर्य सरप्राइजिंगली से कहा, हाँ, वही जो आज आपने किया, धन्ना सेठ की पत्नी ने कहा। सेठ बड़े आश्चर्य में पड़े, महायज्ञ और आज? वे समझे कि उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। विनम्र भाव से बोले, आप आज की कहती हैं, मैंने तो बरसों मतलब बहुत साल पहले से कोई यज्ञ नहीं किया, मेरी स्थिति ही ऐसी नहीं थी। धन्ना सेठ की पत्नी ने गंभीर भाव से कहा, नहीं सेठ, आज आपने भारी यज्ञ किया है। महाराज, उसे बेचोगे तो हम खरीद लेंगे, नहीं तो नहीं। सेठ विस्मित विमूढ़ विस्मित विमूढ़ शॉक्ड एंड साइलेंस हो गए। उन्हें निश्चय हो गया कि इन लोगों को यज्ञ खरीदना नहीं है, इसलिए ऐसी बात की जा रही है। क्या सोचते हो सेठ? बोलो, राजी हो? धन्ना सेठ की पत्नी ने पूछा। सेठ ने खिन्न होकर कहा, सेठानी जी, हंसी छोड़िए, काम की बात कीजिए। बरसों से मैंने यज्ञ नहीं किया, आप आज की कहती हैं। सेठानी ने समझाया कि आज रास्ते में स्वयं ना खाकर चारों रोटियां भूखे कुत्ते को खिला दी। यह महायज्ञ नहीं तो और क्या है? यज्ञ कमाने की इच्छा से धन दौलत लुटाकर किया गया यज्ञ सच्चा यज्ञ नहीं है। निस्वार्थ सेल्फलेस भाव से किया गया कर्म ही सच्चा यज्ञ महायज्ञ है। क्या आप इसे बेचने के लिए तैयार हैं? सेठ मानो आसमान से गिरे। भूखे को अन्न देना सभी का कर्तव्य, ह्यूमैनिटी, इंसानियत, उसमें यज्ञ जैसी क्या बात? क्या विचार है सेठ जी, यह यज्ञ बेचना है कि नहीं? सेठानी ने पूछा। सेठ ने कोई उत्तर नहीं दिया। चुपचाप पोटली उठाई और हवेली से बाहर चले आए। उन्हें मानवोचित कर्तव्य का मूल्य, प्राइस लेना उचित ना लगा।
कुंदनपुर की धर्मशाला के चबूतरे पर भूखे पेट जैसे तैसे रात बिताकर पौ फटे अर्ली मॉर्निंग वहाँ से चलकर अगले दिन शाम को सेठ अपने घर आ पहुँचे। सेठानी बड़ी बड़ी आशाएँ लगाई बैठी थी। सेठ को खाली हाथ वापस आए देख आशंका से कांप उठी, बोली, क्यों धन्ना सेठ नहीं मिले? सेठ ने आद्योपांत फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड शुरू से आखिर तक सारी कथा सुनाई। सुनकर सेठानी की सारी वेदना जाने कहाँ विलीन हो गई। हृदय उल्लासित हो उठा। विपत्ति परेशानी में भी सेठ ने धर्म नहीं छोड़ा। धन्य है मेरे पति। सेठ के चरणों में रजमस्तक रजमस्तक मतलब धूल माथे पर लगाते हुए बोली, धीरज रखें, भगवान सब भला करेंगे। रात का अंधेरा फैलता जा रहा था। सेठानी उठकर दिया जलाने के लिए दलान में आई तो रास्ते में किसी चीज़ की ठोकर लगी। गिरते गिरते बची। संभल कर आले तक पहुँची और दिया जलाकर नीचे की ओर निगाह डाली तो देखा दहलीज के सहारे एक पत्थर ऊँचा हो गया, जिसके बीचों बीच एक लोहे का कुंदा लगा है। इसी कुंदे से उन्होंने ठोकर खाई थी। शाम तक तो वहाँ पत्थर बिल्कुल उठा भी नहीं था। अब वह अकस्मात कैसे उठ गया? सेठानी भौचक्की सरप्राइज्ड सी खड़ी रही। फिर सेठ को बुलाकर बोली, देखो तो यह पत्थर यहाँ कैसे उठ गया? सेठ जी भी अचरज में पड़ गए। दिए की टिमटिमाती रोशनी में उन्होंने ध्यानपूर्वक देखा तो पता चला कि वह तो किसी चीज़ का ढकना है। ढकना मतलब ढक्कन। आखिर यह माजरा क्या है? सेठ ने कुंदे को पकड़कर खींचा तो पत्थर उठ आया और अंदर जाने के लिए सीढ़ियाँ निकल आईं। सावधानी से सेठ और सेठानी दिया हाथ में लिए उतरे। कुछ सीढ़ियाँ उतरते ही इतना प्रकाश सामने आया कि उनकी आँखें चौंधियाने लगीं। सेठ ने देखा वह एक विशाल तहखाना है और जवाहरातों, ज्वेलरी से जगमगा रहा है। देव की इस माया का रहस्य उनकी समझ में नहीं आया। देखो निस्तब्ध, नम्ब, जिनको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा हो, खड़े थे। तभी अदृश्य, इनविजिबल, पर स्पष्ट स्वर में, स्पष्ट मतलब क्लियर वॉइस में उन्हें सुनाई दिया, ओ सेठ, स्वयं भूखे रहकर अपने कर्तव्य मानकर प्रसन्नचित्त तुमने मरणासन्न, जो मरने के करीब था, कुत्ते को चारों रोटियां खिलाकर उसकी जान बचाई, उस महायज्ञ का यह पुरस्कार है। सेठ और सेठानी इस दिव्यवाणी डिवाइन वॉइस को सुनकर कृत कृत्य हुए। वहीं धरती पर माथा टेक कर उन दोनों ने भगवान के चरणों में प्रणाम किया। तो ये थी हमारी कहानी महायज्ञ का पुरस्कार। अगर आपको ये audiobook पसंद आई हो तो please do like, share and subscribe my channel. Thank you for listening.